Hello hello hello, welcome welcome welcome. हाँ जी, तो आज आपकी MIB सीरीज़ की Physics की फर्स्ट आपकी सीरीज़ है, ठीक है। तो इसमें आपकी, आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कवर करने वाला हूँ। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में अब देखो, ज़रूरी नहीं है हर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिफिकल्ट हो और ज़रूरी नहीं है हर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ईजी हो, ठीक। तो यहाँ पे आपकी वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस होंगे, ईजी क्वेश्चंस भी होंगे, मुश्किल क्वेश्चंस भी होंगे, बट बात यह है कि वो बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होंगे। ऐसे क्वेश्चन पूछे जाने के काफ़ी ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है। तो यहाँ पे हम लोग डेली अगर कुछ ना कुछ क्वेश्चंस करते रहेंगे तो हमारा इसमें काफ़ी सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस हो जाएंगे, काफ़ी टाइप की वैरायटीज़ प्रैक्टिस हो जाएंगी। तो मैं कोशिश करूँगा कि आपकी ये वीडियोस कम से कम टाइम की हों, कम से कम टाइम ड्यूरेशन की हों, ताकि आपका ज़्यादा टाइम ना उसमें जाए, ठीक है, ताकि आप क्विक क्विक अगर आप एक लास्ट डे भी देख रहे हैं तो आप जल्दी से सारी चीज़ें देख पाएँ और समझ पाएँ और कर पाएँ। तो बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन है, a thin converging lens of focal length 10 centimetre is kept in contact with a thin diverging lens of focal length 16 centimetre. Calculate the equivalent focal length of the combination. Simple आपका कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज का फॉर्मूला लगना है, कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज का क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में 2 मार्क्स में आराम से पूछे जा सकते हैं। क्वेश्चन क्या है, a thin converging lens of focal length 10 centimetre, यानी एक कन्वर्जिंग लेंस है जिसकी फोकल लेंथ 10 सेंटीमीटर है, और हम जानते हैं कन्वर्जिंग लेंस की फोकल लेंथ यानी कॉन्वेक्स लेंस की फोकल लेंथ हम लोग पॉजिटिव नेचर की लेते हैं। Is kept in contact with a thin diverging lens of focal length 16 centimetre. एक डाइवर्जिंग लेंस है जिसकी फोकल लेंथ हमने ली है 16 सेंटीमीटर, और हमें ये पता है डाइवर्जिंग लेंस यानी कॉन्केव लेंस की अगर हम फोकल लेंथ लेते हैं तो वो नेगेटिव साइन की लेते हैं, ठीक। अब कह रहा है इक्विवेलेंट फोकल लेंथ निकालो कॉम्बिनेशन की, तो इक्विवेलेंट लेंथ फोकल लेंथ का फॉर्मूला होता है one upon F one equals one upon F equals one upon F one plus one upon F two. F one में एफ वन की वैल्यू रख दो, एफ टू में एफ टू की वैल्यू रख दो along with their respective signs. तो ये कुछ ऐसा हो जाएगा, तो हो जाएगा वन अपॉन टेन, ये प्लस था यहाँ पे, ये माइनस सिक्सटीन आ जाएगा, तो ये हो जाएगा माइनस वन अपॉन सिक्सटीन। इसका एलसीएम लेंगे, इसका एलसीएम आएगा एट्टी, तो हो जाएगा ये eight minus five upon eighty. तो यहाँ पे अगर हम इसको निकालें तो ये आ जाएगा one upon F equals three upon eighty, which is F equals eighty upon three. तो इसको कैलकुलेट करेंगे तो आएगा कुछ twenty six point six seven centimetre, ठीक। तो इस तरीके से ऐसे टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं। आगे देखो, क्वेश्चन इसमें अलग-अलग टाइप से बन सकते हैं। यहाँ पे मान लो अभी एक कन्वर्जिंग एक डाइवर्जिंग दिया है, ऐसा बन सकता है कि दोनों कन्वर्जिंग दिए हों या दोनों डाइवर्जिंग दिए हों, या पहला वाला डाइवर्जिंग दिया हो दूसरा वाला कन्वर्जिंग दिया हो, कुछ भी हो सकता है। तो पॉसिबिलिटीज ऐसे ऐसे बदल सकती हैं, ठीक। आगे देखते हैं, अगला देखो, Two thin lenses of power nine D and minus five D are in contact. दो थिन लेंसेज हैं, ठीक, अ, दोनों की पावर दी है, एक पावर दी है प्लस नाइन डायोप्टर, सेकंड की पावर दी है माइनस फाइव डायोप्टर। अब बोला है they are in contact, what is the focal length of combination. पहले आपको इससे पहले वाले क्वेश्चन में फोकल लेंथ दी थी, अब दूसरे वाले क्वेश्चन में पावर दे दी है। तो पहले वाले की पावर लिखो, पी वन लिखो प्लस नाइन डायोप्टर, सेकंड वाले की पावर लिखो पी टू लिखो माइनस फाइव डायोप्टर। आपने कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज में पावर का भी फॉर्मूला पढ़ा है, जब लेंसेज कंबाइंड हो तो पावर का फॉर्मूला होता है P equals P one plus P two. तो यहाँ पे पी वन की जगह पे पी वन की वैल्यू पुट करो, पी टू की जगह पे पी टू की वैल्यू पुट करो अलॉन्ग विद their science. तो कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज की पावर मिल जाएगी, ये हो जाएगा नाइन और ये हो जाएगा nine minus five equals four dioptre. तो ये कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज की पावर है। आपको निकालना क्या है, फोकल लेंथ निकालनी है कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज की, ठीक। तो आपको पता है P equals one upon F होता है, which means that F equals one upon P। इस फॉर्मूले में रखो ये चीज़ें, F equals one upon P की जगह पे फोर रखो, ये आएगा zero point two five metre, S I unit में आएगा इसका आंसर, क्योंकि आपकी डायोप्टर भी एस आई यूनिट है। तो ज़ीरो पॉइंट टू फाइव मीटर आ गई फोकल लेंथ, इसको लिख सकते हो फर्दर ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन होगा। आगे देखते हैं, क्वेश्चन है two thin lenses of focal length fifteen centimetre and thirty centimetre are put in contact. अब जैसे मैं बोल रहा था पॉसिबिलिटी बदल गई, अब यहाँ पे दोनों लेंस कन्वर्जिंग है। अब हमने ये कैसे देखा कि दोनों लेंस कन्वर्जिंग है, क्योंकि हमने देखा एक की प्लस फिफ्टीन सेंटीमीटर दी हुई है और दूसरे की प्लस थर्टी सेंटीमीटर दी है, यानी दोनों की जो फोकल लेंथ दी है दोनों पॉजिटिव नेचर की दी है। तो जब भी आपको फोकल लेंथ पॉजिटिव नेचर की दी हो तो आप समझ जाना कि आपका लेंस कन्वर्जिंग है। तो फोकल लेंथ पहली दी है फिफ्टीन सेंटीमीटर, दूसरी दी है थर्टी सेंटीमीटर। तो कॉम्बिनेशन की फोकल लेंथ हो जाएगी one upon F equal one upon F one plus one upon F two. अब यहाँ पे देखो कॉम्बिनेशन ऑफ फोकल लेंथ नहीं निकाला है कॉम्बिनेशन का, कॉम्बिनेशन का पावर निकालनी है। तो पहले फोकल लेंथ निकालो कंबाइंड सिस्टम की, फिर इसी कंबाइंड सिस्टम को रेसिप्रोकल कर देना तो पावर आ जाएगी। तो यहाँ पे रखोगे सारी values one upon fifteen plus one upon thirty, तो ये हो जाएगा आपका, ये एलसीएम लेके थर्टी लोगे तो टू प्लस वन ये हो जाएगा three upon thirty, one upon F equals, यहाँ से इसको ऐसे करेंगे तो reciprocal F equals thirty upon three which is टेन, अब यहाँ पे टेन क्या आया है, सेंटीमीटर आया है, क्योंकि आपने ये जो यूनिट्स लेके रखी थी ये सेंटीमीटर में चलाई थी, तो आपका आंसर सेंटीमीटर में आया है। तो अब अगर आप ऐसे ये फॉर्मूला लगाते हो P equals one upon F और ये वन अपॉन एफ की जगह वन अपॉन टेन लिख देते हो, तो ये आपका गलत हो जाएगा क्योंकि आपका ये सेंटीमीटर में है। यहाँ पे जो एफ होना चाहिए ये इस फॉर्मूले में जो फोकल लेंथ होनी चाहिए ये मीटर में होनी चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, बहुत बच्चे मिस कर जाते हैं। तो यहाँ पे जो सेंटीमीटर है इसको पहले मीटर में कन्वर्ट करो, इसको कन्वर्ट करो मीटर में, 0.1 मीटर। अब ये वैल्यू इसमें जाके पुट करो तो ये हो जाएगा कुछ P equals one upon F, तो वन अपॉन zero point one, point ऊपर जाएगा तो टेन हो जाएगा, तो पावर इक्वल्स प्लस टेन डायोप्टर। इस तरीके से ये क्वेश्चन होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। Figure shows a parallel beam of monochromatic light incident on a convex spherical surface. अब ये सिंगल स्फेरिकल सरफेस का एक क्वेश्चन है of radius of curvature 30 centimetre which separates a glass refractive index 1.6 from air. Find the position of image due to refraction of light at a single surface. Question में हो क्या रहा है, एक पैरेलल मोनोक्रोमैटिक लाइट आ रही, ये सिंगल रिफ्रैक्टिंग सरफेस सरफेस दिया है, सिंगल रिफ्रैक्टिंग सरफेस। ठीक, अब यहाँ से ये रेज आ रही है तो जाहिर सी बात है कहीं ना कहीं कन्वर्ज करेंगी। यहाँ पे ये आएगी, ये रिफ्रैक्ट करेगी, ये आएगी, ये रिफ्रैक्ट करेगी, किसी ना किसी पॉइंट पे जाके कन्वर्ज करेंगी। तो क्वेश्चन कह रहा है जिस पॉइंट पे जाके ये कन्वर्ज करेंगी, जो भी इमेज बनेगी किसी भी पॉइंट पे जाके ये कन्वर्ज करेंगी, कोई इमेज बनेगी, तो वो इमेज कहाँ पे बनेगी, उसकी पोजीशन निकालो। ठीक, तो अब देखो क्वेश्चन में गिवन क्या क्या है ये देख लो। रेडियस ऑफ कर्वेचर गिवन है आर इक्वल्स थर्टी सेंटीमीटर। ठीक, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स गिवन है एन इक्वल्स वन पॉइंट सिक्स। अब एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन होता है तो हमने इसको एज इट इज इसको पूरा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन पॉइंट सिक्स ले लो, ठीक है, क्योंकि एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वन होता है, तो इससे डिवाइड करोगे वन तो कोई मतलब नहीं। ठीक, अब और क्या दिया है हमें, निकालना क्या है, पोजीशन ऑफ इमेज। इमेज की पोजीशन बेसिकली यहाँ पोल से लेके इस पोल से लेके इस पोल से लेके कहीं पे भी इसकी कोई इमेज बन रही होगी, मान लो यहाँ पे बन रही आई, इस पोल से लेके इस आई तक की डिस्टेंस, बेसिकली इमेज डिस्टेंस निकालनी है अपने को। ठीक, तो अपने को निकालना क्या है, इमेज डिस्टेंस we.
ठीक। और एक और चीज गिवन है जो कि हम लोग देख नहीं रहे, ये जो रेज हैं ये कहाँ से आ रही हैं, ये जो रेज हैं ये कहाँ से आ रही हैं, इन्फिनिटी से आ रही, तो यानी ऑब्जेक्ट डिस्टेंस क्या हो गया, इन्फिनिटी हो गया, क्योंकि भाई बहुत दूर से आ रही, तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट डिस्टेंस क्या हो गया, इन्फिनिटी। ठीक, अब हमने सिंगल सरफेस के रिफ्रैक्शन के लिए एक फॉर्मूला पढ़ा है, n upon v minus one upon u equals n minus one upon r। ये सारी वैल्यूज ले लो। यहाँ पे r का साइन क्या होगा, पॉजिटिव होगा, क्योंकि r is on the right hand side of this pole, इस पोल के राइट हैंड साइड पे है। ठीक है, बाकी u आपका इन्फिनिटी पे है, उसका साइन लेने की कोई ज़रूरत नहीं। V हम लोग कैलकुलेट करेंगे, उसका साइन आ जाएगा अभी। तो n की जगह पे रखो 1.6, v की जगह पे v रखो, माइनस वन अपॉन यहाँ इन्फिनिटी रखो, इन्फिनिटी ये वाला टर्म पूरा जीरो हो जाएगा, इक्वल्स 1.6 माइनस वन अपॉन थर्टी। इसको फर्दर सॉल्व करोगे तो हो जाएगा 1.6 upon v equals 0.6 upon thirty. अब इधर उधर ट्रांसपोज कर दो तो v की वैल्यू आ जाएगी 1.6 point six into thirty upon zero point six. इसको कैलकुलेट करोगे तो ये आ जाएगा 80 सेंटीमीटर। तो यहाँ पे आपकी पोजीशन ऑफ इमेज आ गई, position of image is 80 centimetre behind the surface. ठीक है, तो आपकी इमेज डिस्टेंस आ गई। तो इसी तरीके से आपके क्वेश्चन है, इसी तरीके से और क्वेश्चन मैं लाता रहूँगा। अभी हमने ऑप्टिक्स के थोड़े से क्वेश्चन देखे, अभी ऑप्टिक्स के और क्वेश्चन देखेंगे related to prism, related to dispersive power, related to microscope, telescope. तो इस टाइप से और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम लोग आते रहेंगे, देखते रहेंगे, समझते रहेंगे, जानते पहचानते रहेंगे। तब तक के लिए good night, bye bye, tata, see you, मिलते हैं।